नमस्कार, स्वागत है आप सभी का the knowledge Guru के यूट्यूब चैनल पर। इस वीडियो में बताएंगे क्या आज सूर्य ग्रहण है, बताएंगे पूरी जानकारी और बताएंगे कब सूर्य ग्रहण लगेगा, कहां कहां दिखाई देगा, क्या है सूतक काल, कब होगा सूतक काल का सही समय, बताएंगे पूरी जानकारी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जान लेते हैं, आपको बता दें सूर्य ग्रहण क्या आज है। आपको बता दें आज के दिन सूर्य ग्रहण नहीं लगेगा। यह सूर्य ग्रहण साल का पहला सूर्य ग्रहण 8 अप्रैल यानी चैत्र मास की अमावस्या पर लगने वाला है। इस साल का पहला ग्रहण अमेरिका में दिखाई देगा। साल 2017 के बाद से यह ग्रहण सबसे ज़्यादा समय के लिए दिखने वाला ग्रहण होगा। सात साल पहले अमेरिका में जो ग्रहण दिखाई दिया था वो दो मिनट बयालीस सेकेंड तक था। इसके बाद अब इस साल लगने वाला ग्रहण चार मिनट अट्ठाईस सेकेंड तक दिखाई देगा। जब अमेरिका से हटकर ये कनाडा में दिखाई देगा तो इसकी अवधि तीन मिनट इक्कीस सेकेंड की होगी। आपको बता दें कि साल का पहला सूर्य ग्रहण आठ अप्रैल चैत्र मास की अमावस्या पर लगेगा। भारत में ग्रहण के दिखाई देने पर इसका ज्योतिषी और धार्मिक महत्व होता है। अगर भारत में ग्रहण दिखाई देता है तो उसका सूतक काल माना जाता है। इसके सूतक काल के कारण मंदिरों में पूजा पाठ आदि नहीं की जाती है। आपको बता दें आठ अप्रैल यानी चैत्र मास की अमावस्या जो नवरात्र से पहले आती है उस दिन ग्रहण लग रहा है, लेकिन यह ग्रहण मान्य नहीं होगा। आपको बताएं यह भारत में दिखाई नहीं देगा और न ही इसका सूतक काल माना जाएगा। अप्रैल के पूर्ण सूर्य ग्रहण से पहले आधे ग्रह पर एक हल्का उपछाया चंद्र ग्रहण दिखाई देगा जो केवल पूर्णिमा पर लग रहा है। तो साल 2024 का सूर्य ग्रहण यानी पहला सूर्य ग्रहण पश्चिमी एशिया, दक्षिण पश्चिम यूरोप, ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, अटलांटिक महासागर, उत्तरी ध्रुव, दक्षिणी ध्रुव और अफ्रीका में नजर आएगा। भारत में सूर्य ग्रहण नहीं दिखेगा, इसलिए सूतक काल भी मान्य नहीं होगा। तो कब लगता है सूर्य ग्रहण? तो सूर्य ग्रहण घटित होने के लिए पृथ्वी के चारों ओर चंद्रमा का कक्षीय पथ आकाश यानी क्रांतिवृत्त के माध्यम से सूर्य के पथ के संबंध में पाँच प्रतिशत झुका हुआ है। जब ऐसा अमावस्या पर होता है तो यह सूर्य ग्रहण होता है।